आश्का को मिलेगी रजट से बहुत नहीं रजट के गुस्से का शिकार होंगी सबुए स्टापस के शुब कुमे किसी के प्यार में की कहानी में नए ने ट्विस्ट हम सब कब एकसाइटनेंट लेवल बढ़ाते जा रहे हैं वही पार यही ट्विस्ट हमें धीरे धीरे करके थे सारे शॉक भी देने वाले हैं जहां पर एक तरफ हम देखने वाले हैं कि कियार बुलाने वाले हैं पुलीस को और साथ ही साथ आश्का पुलीस के सामने कुछ ऐसा कहती नजर आने वाली है जिसके बाद उन्हें सीधा सीधा रजट से वार्निंग मिल जाएगी यहां तक की रजट तो काफी कुछ बुरावला भी कहती नजर आने वाले है आशका को वहीं दूसरी तरफ हम ये देखने वाले हैं फैन्स की जहां पर सभी इक्सपेकर ही होगी कि रजट उनकी तारीफ करें जो नोने इतनी मैनेकस उनके लिए स्पीश लिखी होती है उसके बारे में कुछ अच्छा अच्छा बोले लेकिन सभी इस बात से अंजान होती है कि एक्चिली रजट अपने काम के लिए नहीं बलकि ऐसी बड़ी मुसीबत से बहार निकल कर आए है जिसको हांगल करना कुछ टाइम के लिए उनके लिए भी इंपॉसिबल हो रहा था लेकिन वो अच्छे से हांगल कर लेंगे तो अब सभी का भी बार बार रजट को सुनाना उनका फेवर ना करना रजट को एक बार फिर से गुसे में ले आएगा और अच्छिली में सभी को उसके बाद जब रजट की सबसे ज़्यादा हेल्प की जरुत होगी तब वो गुसे में आते नजराने वाले देखने वाली बात ही होगी फैंस की मुरुणमाई के केस में तो लकी का सच सामने नहीं आया था लेकिन अब जब लकी की ये पूरी प्लानिंग मिलेंग और शांतनु भोसले को फसाने की है तो क्या आप इस बार ये सच नहीं चुपेगा की लकी ही है इन सारी चीजों के पीछे और एक बार फिर से चिर जाएगी फोसलेज और ठककर्स के बीच में एक नहीं जंग जा निकलेज टापस के शोगों के किसी के प्यार में को लगता देखते रही है टैली मौं को सब्स्क्राइब करना बिलकुर ना बोले